जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नवंबर से 30 नवंबर तक के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए एक से 30 नवंबर तक का समय कैसा रहेगा, इस एक महीने के अंतराल में कौन-कौन से दिन आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगे, कौन से दिन आपके लिए सावधानी पूर्वक रहने वाले हैं, यानी जिनको बैड डेज बोलते हैं, जिन दिनों में आपको सावधानी रखने वाले हैं, कौन से दिन आपके लिए बेहद लाभ देने वाले रहेंगे, योग क्या बनेंगे, कौन सा ग्रह आपके लिए फायदेमंद रहेगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। शिक्षा, स्वास्थ्य, व्यापार, नौकरी, दुकान, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, नवंबर का महीना त्योहारों का महीना है। बहुत ही शुभ त्योहार जो कि पूरे वर्ष भर जिन त्योहारों का इंतजार किया जाता है वो इस महीने में आने वाले हैं। धनतेरस का पर्व हुआ, लक्ष्मी पूजन, दीपावली का पर्व हुआ, भाई दूज हुई, गोवर्धन हुआ, एकादशी तिथि हुई, देवउठनी एकादशी हुई। तो ये ऐसे पर्व हैं जो हिंदू धर्म में बहुत महत्व रखते हैं और इन त्योहारों का भी आपके ऊपर क्या प्रभाव होगा, चलिए विस्तार से जान लेते हैं। सबसे पहले हम देखिए ग्रहों की बात करते हैं कि कौन सा ग्रह कहाँ बैठने वाला है। सूर्य जो है वो 16 नवंबर को राशि परिवर्तित करेंगे, तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में जाएंगे। मंगल मीन राशि में है और बुध 27 नवंबर तक तुला राशि में है, उसके बाद वो वृश्चिक राशि में आ जाएंगे सूर्य के साथ। गुरु जो है वो 20 नवंबर को राशि परिवर्तित करेंगे और शनि के साथ बैठेंगे। शनि जो कि आपकी राशि के स्वामी है, तो 20 नवंबर से अब ये अगले लगभग 5-6 महीनों तक मकर राशि में रहने वाले हैं। शुक्र 17 नवंबर को तुला राशि में प्रवेश करेंगे। शनि मकर राशि में बैठे हैं, राहु वृषभ में, केतु वृश्चिक में। तो ये थी ग्रहों की स्थिति। अब ये जो स्थितियां हैं ये किस तरह से आपके ऊपर प्रभाव डालेंगी, सबसे पहले देखिए, हम जानते हैं कि इस महीने में जो योग होते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो एक तो बुधादित्य योग बनेगा, तो ये बुधादित्य योग इस महीने के अंत में बनेगा क्योंकि 28 नवंबर से सूर्य के साथ बुध बैठेंगे। लेकिन एक ऐसा योग होता है जो धन को बढ़ाने वाला होता है, जिसे गज केसरी योग बनते बोलते हैं। ये गज केसरी योग प्रत्येक महीने में 4 या 5 बार बनता है। कुछ गज केसरी योग बहुत ही शुभ होते हैं और कुछ गज केसरी योग बेहद सावधानी पूर्वक बिताने होते हैं।
गजकेसरी योग की यदि बात की जाए इस महीने की, तो देखिए इस महीने में जो गजकेसरी योग बनेंगे वो पहला छः तारीख को बनेगा, छः नवंबर को, उसके बाद दूसरा तेरह नवंबर को बनेगा, तीसरा अट्ठारह नवंबर को बनेगा और चौथा अट्ठाईस नवंबर को बनेगा। तो ये जो है ये गजकेसरी योग चंद्र और गुरु की युति से बनता है। ये चारों योग आपके लिए बेहद शुभ हैं, बेहद लाभदायक हैं, आपके लिए धन के भाव को बढ़ाने वाले हैं, धन आने की जो आपके प्रयास होंगे उनके द्वारा धन की प्राप्ति कराने वाले ये योग आपके लिए हैं। इसके साथ ही जो गुरु का राशि परिवर्तन होगा, ये गुरु आपकी राशि के स्वामी के साथ बैठेंगे तो आपके लिए कुछ अच्छे योग बनाएंगे, कुछ चीज़ों में आपको सावधानी भी रखनी होगी। इस महीने में आपके प्रयास बहुत महत्वपूर्ण हैं, यानी आप जो प्रयास करेंगे अपने काम के क्षेत्र में, अपने कार्य क्षेत्र में, वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। किए गए प्रयासों से आपको सफलता इस दौरान मिलेगी। शुक्र जो कि सत्रह नवंबर से तुला राशि में जाएंगे, आपके भाग्य भाव में बैठेंगे, ये बहुत अच्छा परिवर्तन हुआ है। सत्रह तारीख से आपके भाग्य भाव में बैठकर शुक्र आपके सुखों में वृद्धि करेंगे, सुखों को बढ़ाएंगे। इस दौरान आप देखेंगे आपके जो खर्चे जो हो रहे थे उन खर्चों में आपको कुछ कमी देखने को मिलेगी। इस महीने में कुछ घर का योग आपके लिए बना हुआ है, घर की खरीदारी का योग है। अगर आप पहले से कुछ अपने घर की प्लानिंग आपने कर रखी थी तो इस महीने में पूरी होगी। लेकिन इस समय आपको अगर आप अपना खुद का घर बनाने जा रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो वास्तु का बहुत ध्यान रखना होगा, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आप वास्तु गलत कर दें अपने घर का। इसीलिए आप वास्तु दिखाकर अपने घर का जो रेनोवेशन है, जो अपने घर को बनाने जा रहे हैं, वो उसका कराएं। एक बार वास्तु आप ज़रूर करा लें। इस दौरान में शनि देखिए आपके बारहवें भाव में है और शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण भी है। तो शनि प्रथम चरण में बहुत ही बुरे जो रिजल्ट है वो नहीं देते हैं। ये आपके प्रयासों को देखते हैं, आपके प्रयासों को बढ़ा देते हैं, आपकी मेहनत को बढ़ा देते हैं। लेकिन जब यहाँ गुरु आकर बैठेंगे तो उनका रिजल्ट भी आपको मिलेगा। आप जो मेहनत कर रहे हैं, आप जो प्रयास कर रहे हैं, उनसे आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। इसलिए अपने किसी भी प्रयास में कमी बिल्कुल ना रखें। अगर आप अपने प्रयासों में कमी करते हैं तब आप कह सकते हैं कि आपको प्रॉफिट नहीं होगा, लेकिन अगर आप मेहनत करते हैं, आप कोशिशें करते हैं, तो आपको निश्चित रूप से रिजल्ट पॉजिटिव ही मिलेगा। केतु जो कि आपके कर्म स्थान में बैठे हुए हैं, तो ऐसे में आपको आपके कर्म को तो प्रभावित करेगा, आपके कामकाज से आपको लाभ भी मिलेगा, लेकिन आप जब भी कोई कार्य करते हैं तो उसमें किसी भी तरह का डिसीजन लेने से पहले अच्छे से सोच समझ लें। किसी कार्य को शुरू करते हैं, पैसा इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो अच्छे से सोच समझकर आप अगर डिसीजन लेते हैं तभी आपको प्रॉफिट होगा। इसलिए इस दौरान आपको जल्दबाजी में तो कोई काम नहीं करना है। जल्दबाजी में किए गए कार्य आपको बेहद नुकसान दे सकते हैं।
इस महीने में दिवाली जैसा पर्व, धनतेरस जैसा पर्व भी है। और देखिए, अमावस का दिन होता है, लक्ष्मी पूजन का दिन, जो दीपावली का दिन होता है, चौदह अक्टूबर को ये लक्ष्मी पूजन का दिन है। अमावस्या के दिन लक्ष्मी पूजा की जाती है। इसका जो शुभ मुहूर्त है, अगर आप शुभ मुहूर्त पर ही लक्ष्मी पूजन करते हैं तो कुंभ राशि वाले लोगों को बहुत ही शुभ रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो इसीलिए आप शुभ मुहूर्त पर ही जो है वो पूजा करें, कुंभ लग्न वाले, कुंभ राशि वाले। और ये जो आपके लिए पूजा का मुहूर्त होगा, देखिए वैसे तो जो चौदह नवंबर को लक्ष्मी पूजन का मुहूर्त है वो शाम को सात बजे से और शाम को सात बजे से शुरू होगा। तो आपका जो पूजा करने का मुहूर्त होगा वो शाम को सात बजे ही आप मुहूर्त करें, ये पूजा पाठ करें, लक्ष्मी पूजा करें, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। लक्ष्मी माँ का आशीर्वाद पाने के लिए लक्ष्मी माँ इस समय आपको आशीर्वाद देंगी और आपके घर को धन धान्य से भर देंगी, इसलिए आप इस समय में ज़रूर इसका पूजन करें। आर्थिक स्थिति में भी आपके में सुधार होगा इस महीने में, और जो खर्चे होंगे वो आपके घर में खुशियों को बढ़ाने के लिए, सुख सुविधाओं को बढ़ाने के लिए होंगे। एक अच्छा बजट प्लान करें, अच्छा बजट प्लान करके चलेंगे तो खर्चे के रहते हुए धन भी संचित कर पाएंगे। आपके लिए यात्राओं का योग भी बन रहा है, धर्म कर्म की यात्रा पर आप जा सकते हैं। मानसिक रूप से काफ़ी खुश रहेंगे। एक अपने काम से आपको संतुष्टि का अनुभव होगा अपने काम को लेकर। आपके काम काज कई तरह के होंगे, यानी आप एक जगह से नहीं, आप कई जगह काम करते हुए दिखाई देंगे और वहाँ से आगे आने वाले समय में आपको प्रॉफिट भी होगा, लेकिन समझदारी से काम आपको करना है। इस दौरान पैतृक संपत्ति को लेकर कुछ घर वालों के साथ मतभेद जरूर हो सकता है, तो इस मतभेद को दूर करने के लिए अपने जो बड़े बुजुर्ग हैं, जो वरिष्ठ हैं, उनसे बातचीत जरूर करें, समस्या का हल निकालें, तब आपके लिए अच्छा रहेगा। अब वैवाहिक जीवन की बात की जाए तो देखिए, आप वैवाहिक जीवन की बात करें तो जीवन साथी की माता के साथ कुछ कहा सुनी हो सकती है, तो गुस्से पर थोड़ा कंट्रोल करें। आपका जो जीवन साथी है, कुंभ राशि के जो जीवन साथी होते हैं वो काफ़ी आत्मसम्मानी वाले होते हैं, यानी ऐसी स्थिति होती है कि उनके आत्मसम्मान को ठेस ना पहुंचे, ऐसी स्थिति में वो होते हैं, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। इस महीने प्रेम संबंध की बात करें तो हो सकता है किसी आपके प्रेमी को आपकी कोई बात अच्छी ना लगे, तो थोड़ा ध्यान रखें। किसी भी तीसरे व्यक्ति को अपने बीच में इंटरफेयर ना करने दें। जहां तीसरा व्यक्ति आएगा, बीच में बोलेगा, या आप तीसरे व्यक्ति की बातों को ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, बातें मानेंगे, वहाँ विवाद की स्थितियाँ ज़रूर आपके लिए हो सकती हैं, तो इसलिए उन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। बाकी पारिवारिक जीवन आपका ठीक ठाक रहेगा। स्वास्थ्य का ध्यान रखें, खासतौर से वाहन चलाते समय ध्यान रखें, अपनी गति पर नियंत्रण बनाकर रखें। हालांकि शुक्र कहीं ना कहीं आपके इस चीज़ को कंट्रोल करेगा, लेकिन फिर भी अगर आप लॉन्ग ड्राइव पर जाते हैं, लंबी दूरी की तय करते हैं, पचास किलोमीटर से ज़्यादा खुद ड्राइव करके जाते हैं, तो आपको केयरफुल रहना होगा, गाड़ी को केयरफुली आपको चलाना होगा।
अपना स्वास्थ्य है, अपनी सेहत आपके हाथ में है, आप ज़रूर ध्यान रखें। और देखिए, कुछ ऐसे दिन हैं जिन्हें जहां आपको ध्यान रखना है, जैसे कि जो बैड डेज हैं सात और आठ नवंबर, ग्यारह और बारह नवंबर, बीस और इक्कीस नवंबर, ये छह ऐसे दिन हैं जब आपको सावधानी रखनी होगी। किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, वाहन सावधानी पूर्वक चलाना है और किसी भी वाद विवाद की स्थिति में आपको नहीं पड़ना है। तो इन दिनों का आपको ज़रूर ध्यान रखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।